नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। Bharat हमेशा पड़ोस प्रथम नीति को आगे रखकर चलता है, लेकिन यदि पड़ोसी ही आंख दिखाने लगे तो उसे लगे हाथ तगड़ा जवाब भी दे दिया जाता है। कर्ज में डूब चुके Maldives को Bharat ने लगातार आर्थिक मदद देकर उबारा, वहां बुनियादी ढांचा परियोजनाओं में अपना पैसा लगाया, भुखमरी और महामारी के समय वहां भोजन और वैक्सीन पहुंचाई। वहां के पर्यटन क्षेत्र को खड़ा करने के लिए भारतीयों ने ऐसा योगदान दिया कि माले के सरकारी खजाने में डॉलरों का ढेर लग गया। लेकिन अब वहां जो चीन समर्थक नई सरकार आई है वह लगातार Bharat को अपमानित करने का काम कर रही है। Bharat ने पहले तो बेहद संयमित रुख अपनाया, लेकिन जब Maldives के तीन मंत्रियों ने Bharat के प्रधानमंत्री के खिलाफ अमर्यादित टिप्पणियां कर दी और भारतीय पर्यटन क्षेत्र का मजाक उड़ाया तो पूरे देश ने एक साथ खड़े होकर Maldives को ऐसा सबक सिखाया कि वह नजीर बन गया। प्रधानमंत्री के खिलाफ Maldives के तीन मंत्रियों की टिप्पणियों से गुस्साए भारतीयों ने Maldives की यात्रा रद्द करनी शुरू कर दी। होटलों और हवाई टिकटों की बुकिंग रद्द होने लगी और सोशल मीडिया पर बॉयकॉट Maldives ट्रेंड होने लगा तो माले सरकार घबरा गई और आनन फानन में उन तीन मंत्रियों को निलंबित कर दिया जिन्होंने भारतीय प्रधानमंत्री पर निशाना साधा था। साथ ही Maldives सरकार ने एक बयान जारी कर यह भी कहा कि मंत्रियों के बयान Maldives की नीति के अनुरूप नहीं है। यही नहीं, Maldives की पूर्व सरकार के मंत्रियों और पूर्व राष्ट्रपतियों ने भी अपने ही देश की सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया और भरोसेमंद पड़ोसी Bharat के खिलाफ की गई टिप्पणियों को अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारने के समान बताया। जो लोग नया Bharat क्या है यह बात आज तक नहीं समझे हैं, उन्हें जरा उन टिप्पणियों पर गौर फरमा लेना चाहिए जो बॉयकॉट Maldives या पहले Bharat के द्वीपों की सैर करो जैसे हैशटैग के साथ लिखी गई हैं। जिस तरह फिल्म उद्योग, खेल जगत और अन्य क्षेत्रों की हस्तियों ने प्रधानमंत्री के समर्थन में टिप्पणियां करते हुए Maldives को खरी खरी सुनाई है, उससे माले के पूरे पर्यटन उद्योग को दिन में तारे दिख गए हैं। भारतीयों के रुख को देखते हुए अन्य देशों ने भी बड़ी प्रेरणा ली होगी, क्योंकि आज के समय में भारतीय नागरिक ही कई देशों की पर्यटन अर्थव्यवस्था में जान फूंक रहे हैं। इसके अलावा इस पूरे प्रकरण से लक्षद्वीप के पर्यटन को भी नए पंख लगना तय हो गया है, क्योंकि अधिकतर लोगों ने वहां की यात्रा की इच्छा जताई है। आने वाले दिनों में संभव है कि वहां के लिए अधिक से अधिक फ्लाइटें शुरू हो जाएं ताकि लोग आसानी से वहां पहुंच सकें। जहां तक Maldives के मंत्रियों की टिप्पणियों पर Bharat के आधिकारिक रुख की बात है तो भारतीय उच्चायोग के स्तर पर तत्काल ही आपत्ति जता दी गई थी, लेकिन अब Bharat में Maldives के राजदूत को विदेश मंत्रालय में तलब कर भी अच्छी तरह से सुना दिया गया है और Maldives के कई मंत्रियों द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ सोशल मीडिया पर पोस्ट की गई टिप्पणियों पर कड़ी चिंता व्यक्त की गई है। हालांकि Maldives सरकार अपने बचाव में तर्क दे रही है कि मोदी के खिलाफ अपमानजनक सोशल मीडिया पोस्ट को लेकर रविवार को ही तीन उपमंत्रियों को निलंबित कर दिया गया है। हम आपको बता दें कि तीनों उपमंत्रियों ने लक्षद्वीप की यात्रा के बाद एक्स पर प्रधानमंत्री की ओर से की गई पोस्ट के लिए उनकी आलोचना की थी और कहा था कि यह केंद्र शासित प्रदेश को Maldives के वैकल्पिक पर्यटन स्थल के रूप में पेश करने का एक प्रयास है। Maldives की मीडिया रिपोर्ट के अनुसार युवा मंत्रालय में उपमंत्रियों Malsha Shareef, MariyamShiuna और अब्दुल्ला Mahzoom Majid को उनके पदों से निलंबित कर दिया गया है।
यहाँ यह भी उल्लेखनीय है कि यह विवाद ऐसे दिन शुरू हुआ जब मालदीव के राष्ट्रपति डॉक्टर Mohamed Muizzu एक सप्ताह की चीन यात्रा पर रवाना हुए। देखा जाए तो मालदीव हिंद महासागर क्षेत्र में Bharat के प्रमुख समुद्री पड़ोसियों में से एक है और माले की पिछली सरकार में दोनों देशों के बीच रक्षा क्षेत्रों सहित समग्र द्विपक्षीय संबंधों में प्रगति देखी गई थी। नए राष्ट्रपति Mohamed Muizzu को चीन का करीबी माना जाता है। पदभार संभालने के तुरंत बाद मुइज्जू ने Maldives से भारतीय सैन्य कर्मियों की वापसी का आह्वान किया था। माना जा रहा है कि चीन समर्थक और मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल्ला यामीन के करीबी सहयोगी माने जाने वाले मुइज्जू ने चीन की उम्मीदें बढ़ा दी हैं कि Bharat के दक्षिणी तट के करीब हिंद महासागर में रणनीतिक रूप से स्थित द्वीपीय देश उसके समर्थन में अब चीन नीतियों को आगे बढ़ाएगा। बहरहाल, जहां तक मालदीव के राष्ट्रपति Mohamed Muizzu की चीन यात्रा की बात है तो उसके बारे में बताया जा रहा है कि इस दौरान शी जिनपिंग तथा मुइज्जू दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय संबंधों को और मजबूत करने पर चर्चा करेंगे। दोनों नेता कई समझौतों पर हस्ताक्षर भी करेंगे। चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता वांग वेनबिन ने पिछले सप्ताह कहा था कि राष्ट्रपति शी 8 से 12 जनवरी तक राजकीय यात्रा पर आ रहे मुइज्जू के स्वागत में भोज देंगे। दोनों राष्ट्राध्यक्ष बातचीत करेंगे और सहयोग दस्तावेजों के हस्ताक्षर समारोह में भाग लेंगे। यहाँ यह भी ध्यान रखे जाने की जरूरत है कि मालदीव के राष्ट्रपति पद पर रहने के दौरान इब्राहिम मोहम्मद सोलिह ने पहले Bharat की नीति का पालन किया था और Bharat के साथ घनिष्ठ संबंध स्थापित किए थे। बहरहाल, मालदीव हो या कोई और, सभी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक संदेश गांठ बांधकर रखने की जरूरत है।
Bharat की रणनीति साफ है, Bharat की रणनीति स्पष्ट है। आज का Bharat समझने और समझाने की नीति पर विश्वास करता है, समझने की भी और समझाने की भी। लेकिन अगर लेकिन अगर हमें आजमाने की कोशिश की फिर तो जवाब भी उतना ही प्रचंड मिलेगा।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।